Hello friends, welcome to my channel study for you. So guys, जैसा कि आज जो आपका SSC Stenographer का 17 नवंबर का सेकंड शिफ्ट का एग्ज़ाम हो गया है दोस्तों, जिसका जो है मैं आपको बिल्कुल 100% एक्यूरेट आंसर के साथ जो है इस वीडियो में बताऊंगा। तो देख लेते हैं कि किस प्रकार के जो है आज आपके 17 नवंबर के सेकंड शिफ्ट के एग्ज़ाम में जो है प्रश्न पूछे गए हैं। उससे पहले एक बात और दोस्तों कि जिन्होंने भी अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो SSC Stenographer से रिलेटेड पल पल की अपडेट के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और बगल में ही आपको एक बेल आइकन यानी घंटे का निशान भी दिख रहा होगा, तो आप उसे भी जो है ज़रूर प्रेस कर दीजिएगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का जो आपका पहला क्वेश्चन आया था कि खोरदाद साल ये जो है किस धर्म का त्यौहार है। तो देखिए ये जो आपका खोरदाद साल है ना, ये भारत का पारसी समुदाय के द्वारा जो है ये त्यौहार मनाया जाता है। तो पारसी समुदाय आपका करेक्ट आंसर होगा। और ये जो आपका खोरदाद साल है ना, ये जोरेस्टर की जयंती या फिर जन्म तिथि है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि पंडित शिव कुमार शर्मा ये जो है किस वाद्य यंत्र से संबंधित है। तो देखिए हाल ही में पंडित शिव कुमार शर्मा का जो है निधन हो गया है और ये जो आपका संतूर वादक से जो है वो संबंधित है, तो संतूर वादक आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले इनके पुरस्कार के बारे में, तो देखिए 1986 में जो है इन्हें संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था और भारत का चौथा सर्वोच्च नागरिक सम्मान जो है इन्हें 1991 में पद्मश्री से जो है वो सम्मानित किया गया था। वहीं भारत का दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पद्म विभूषण से जो है 2001 में सम्मानित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि who continued his father legacy in playing tabla, यानी किन्होंने जो है तबला वादन में अपने पिता की जो है विरासत को जारी रखा था। तो देखिए ये जो आपके उस्ताद जाकिर हुसैन खान थे ना, ये जो आपके तबला वादन में जो है अपने पिता की विरासत को जो है वो जारी रखे थे। तो उस्ताद जाकिर हुसैन आपका करेक्ट आंसर होगा। बात कर ले उस्ताद जाकिर हुसैन के बारे में, तो इन्हें जो है वर्ष 1988 में पद्मश्री और 2002 में जो है पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। और ये जो आपके उस्ताद जाकिर हुसैन थे ना, ये आपके उस्ताद अल्लाह रखा के जो है वो पुत्र थे। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पहली बार यानी पहली बार जो है ये कब मनाया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि साल 2014 में पहली बार प्रधानमंत्री बनते ही नरेंद्र मोदी ने जो है योग दिवस मनाने का जो है वो प्रस्ताव रखा था और मोदी जी ने जो है संयुक्त राष्ट्र महासभा में भाषण देते हुए जो है 21 जून को योग दिवस मनाने का जो प्रस्ताव है ना वो पेश किया था और 11 दिसंबर 2014 को जो है मोदी के प्रस्ताव को जो वो स्वीकार कर लिया गया था। और इस तरह से 21 जून 2015 से जो है अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की जो है वो शुरुआत हो गई थी, यानी योग दिवस पहली बार जो है ये आपका 21 जून 2015 को जो है वो मनाया गया था। तो 21 जून 2015 आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि अंत्योदय अन्य कार्यक्रम सबसे पहले जो है ये किस राज्य में शुरू किया गया था। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि अंत्योदय अन्य जो योजना था ना, इसे सरकार द्वारा 25 दिसंबर 2000 को जो है वो लॉन्च किया गया था और इसे पहली बार जो है वो राजस्थान राज्य में जो है वो लागू किया गया था। तो राजस्थान आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि किस राज्य सरकार ने गैर कामकाजी माताओं के लिए जो है अम्मा योजना और छात्राओं के लिए जो है बहिनी योजना जो है वो शुरू की है। तो देखिए हाल ही में सिक्किम राज्य के द्वारा जो है गैर कामकाजी माताओं के लिए जो है अम्मा योजना और छात्राओं के लिए जो है ये बहिनी योजना जो है वो शुरू किया है। तो सिक्किम आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि मौर्य वंश की स्थापना मगध के किस वंश के बाद हुई थी। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि कौटिल्य की सहायता से चंद्रगुप्त मौर्य ने जो है 322 ईसा पूर्व में नंद वंश को समाप्त करके जो है ये मौर्य वंश की नींव जो है वो डाली थी। तो नंद वंश आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि ओम के नियम की खोज ये जो है किस वर्ष हुई थी। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि वर्ष 1827 में जॉर्ज साइमन ओम के द्वारा जो है ओम का नियम जो है वो खोजा गया था। तो 1827 आपका करेक्ट आंसर होगा। अगर किसके द्वारा पूछ ले तो ये जॉर्ज साइमन ओम के द्वारा जो है वो खोजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि what is the best source of vitamin D, यानी विटामिन डी का जो है सबसे उच्चतम स्रोत जो है वो कौन सा होता है। जहाँ पे ऑप्शन में आपका फिश लीवर ऑयल्स दिया गया था। तो देखिए ये जो आपका फिश लीवर ऑयल्स होता है ना, ये विटामिन डी का जो है सबसे अच्छा स्रोत होता है। तो फिश लीवर ऑयल्स आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि who gave the theory of food web, यानी फूड वेब का जो सिद्धांत है ना ये किसने दिया था। तो देखिए फूड वेब का जो सिद्धांत है ये चार्ल्स एल्टन के द्वारा दिया गया था। तो चार्ल्स एल्टन आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इनमें से कौन सी जो है दलाई लामा की आत्मकथा यानी ऑटोबायोग्राफी है। तो देखिए जहाँ पे ऑप्शन में आपका फ्रीडम इन एग्जाइल दिया गया था, तो देखिए मैं आपको बता दूं कि ये जो आपका फ्रीडम इन एग्जाइल है ना, ये दलाई लामा की जो है दूसरी आत्मकथा है जो उन्नीस सौ इक्यानवे में जो है इसे जारी किया गया था। और दलाई लामा की पहली आत्मकथा यानी ऑटोबायोग्राफी जो है ये कौन सी थी, तो my land and my people ये जो है दलाई लामा की पहली ऑटोबायोग्राफी थी जिसे उन्नीस सौ बासठ में जो है प्रकाशित किया गया था। तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि इंडिका नामक पुस्तक ये जो है किसके द्वारा लिखी गई है। तो देखिए इंडिका नामक पुस्तक जो है ये मेगास्थनीज के द्वारा लिखा गया है, तो मेगास्थनीज आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आता है कि which element of group 18 has atomic number 10, यानी ग्रुप समूह, ग्रुप सॉरी समूह 18 का कौन सा एटॉमिक नंबर जो है उसका जो है वो 10 होता है। यानी पीरियोडिक टेबल में समूह 18 में एटॉमिक नंबर यानी परमाणु संख्या जो है वो 10 जो है वो किसका होता है। तो देखिए मैं आपको बता दूं कि आवर्त सारणी में ग्रुप 18 को जो है ये आपका इनर्ट गैस या फिर नोबल नोबल गैस जो है वो कहा जाता है, तो ये आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा जो ग्रुप 18 में जो एटॉमिक नंबर 10 है ना वो आपका नियॉन का होता है, तो नियॉन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ बनाया था कि कोलार की खान ये जो है किस खनिज के लिए प्रसिद्ध है। तो देखिए ये जो आपका कोलार की खान है ना ये सोने की खानों के लिए जो है ये प्रसिद्ध है, यानी गोल्ड माइनिंग के लिए जो है ये प्रसिद्ध है, तो गोल्ड माइनिंग आपका करेक्ट आंसर होगा। इसके अलावा एग्जाम में एक प्रश्न और पूछा जाता है कि कोलार की जो खान है ना ये भारत के किस राज्य में स्थित है, तो ये आपका कर्नाटक राज्य में स्थित है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का सबसे ज़्यादा जनसंख्या जो है ये किस राज्य का है। तो देखिए 2011 की जो जनगणना हुई थी उसमें जो उत्तर प्रदेश राज्य का जो आबादी था ना वो सबसे ज़्यादा रहा था। भारत का लगभग 16.51% आबादी जो है वो उत्तर प्रदेश में रहता है, तो उत्तर प्रदेश आपका करेक्ट आंसर हो। वहीं अगर क्षेत्रफल में सबसे बड़ा राज्य पूछ ले तो क्षेत्रफल की दृष्टि से जो सबसे बड़ा राज्य है ना वो आपका राजस्थान राज्य है, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। इसके अलावा 2011 की जनगणना के अनुसार भारत का जो है सबसे कम जनसंख्या ये जो है किस राज्य में है, तो ये आपका सिक्किम राज्य में है। वहीं अगर क्षेत्रफल की दृष्टि से पूछ ले तो गोवा जो है वो सबसे छोटा राज्य है, तो ये फैक्ट भी आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि वज्जी ये जो आपका 16 महाजनपद में जो ये आपका वज्जी था ना इसकी राजधानी किस शहर में थी। तो देखिए वज्जी की जो राजधानी है ना ये आपका वैशाली में था, तो वैशाली आपका करेक्ट आंसर होगा। वहीं अगर बात कर ले मगध की राजधानी क्या थी तो ये आपका राजगिरी था, यानी राजगिरी जो था ये मगध की राजधानी था। इसके अलावा बात कर ले अन्य 16 महाजनपदों के बारे में जहां से आपके सीजीएल या सीएचएसएल के एग्जाम में जो है प्रश्न पूछे जा सकते हैं, जैसे कि मत्स्य की राजधानी क्या थी तो ये आपका विराट नगरी था। कंबोज का अगर पूछा जाए तो ये आपका राजपूत राजधानी था। अस्माक का पूछा जाए तो ये आपका पटना में था। अंग का जो है वो आपका चंपा था। वत्स का कौशाम्बी था। काशी का जो है ये आपका बनारस में था। अवंती, उत्तरी अवंती का जो राजधानी था ना ये आपका उज्जैन था, और दक्षिणी अवंती का जो राजधानी था वो आपका महिष्मती था। कौशल की जो राजधानी था वो आपका श्रावस्ती था। सूरसेन का अगर पूछ ले तो सूरसेन का जो राजधानी था ये आपका मथुरा में था। वहीं अगर मदद मगध का पूछ ले तो ये आपका गिरिवराज था। वहीं चंदी का पूछ ले तो ये आपका सुक्तिमती था। पांचाल, उत्तर पांचाल का जो राजधानी था ना ये आपका अहिछत्र में था। वहीं अगर दक्षिण पांचाल का राजधानी पूछ ले तो ये आपका कंपिल कंपिल्य में था। मल्ल की राजधानी पूछ ले तो ये आपका कुशीनगर में था। कुरु का पूछ ले तो ये आपका इंद्रप्रस्थ में था।
गांधार का पूछ ले तो ये आपका तक्षशिला में था। तो ये सोलह महाजनपदों की राजधानी जो है आपको ध्यान में रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि ईद उल फितर ये जो है सवाल के पहले दिन मनाया जाता है, जो इस्लामिक कैलेंडर के किस महीने में जो है ये आपका पड़ता है। तो देखिए ये जो आपका ईद उल फितर है ना, ये सवाल के पहले दिन मनाया जाता है, जो इस्लामिक कैलेंडर के दसवें महीने में जो है ये आपका पड़ता है। तो दसवां महीना आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि इकोनॉमिक रिफॉर्म उन्नीस सौ इक्यानवे which of the following is incorrect, यानी उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधार के बारे में जो आपका कथन दिया गया था और चारों कथन में से आपको बताना था कि इनमें से कौन सा कथन जो है वो आपका गलत दिया गया है। तो देखिए इसके ऑप्शन मुझे बच्चों द्वारा नहीं मिले हैं, जिसको भी इसका ऑप्शन पता वो कमेंट करके जो है वो ज़रूर बता दीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि when was first women Uber cup held, यानी पहला महिला उबर कप जो है ये कब आयोजित किया गया था। तो देखिए ये जो आपका उबेर कप है ना, ये प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय बैडमिंटन प्रतियोगिता है जिसमें महिला राष्ट्रीय बैडमिंटन जो है वो टीमें जो है वो हिस्सा लेती है। तो उन्नीस सौ सत्तावन में जो है ये पहली बार वुमेन उबर कप को जो है वो आयोजित किया गया था। तो उन्नीस सौ सत्तावन आपका यहाँ पे करेक्ट आंसर होगा। अगर उन्नीस सौ सत्तावन ऑप्शन में नहीं दिया होगा तो उन्नीस सौ छप्पन फिर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था कि शतरंज के लिए दो हज़ार इक्कीस का जो ध्यानचंद अवार्ड है ना, ये किसे मिला है। तो देखिए दो हज़ार इक्कीस का जो ध्यानचंद अवार्ड है शतरंज में ये अभिजीत कुंते को दिया गया है। तो अभिजीत कुंते आपका करेक्ट आंसर हो। तो इतने क्वेश्चन जो है आज मुझे बच्चों के द्वारा मिले जो कि हंड्रेड परसेंट रियल और ऑथेंटिक है। तो अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को जो है लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और इसी तरह किसी भी एग्जाम का रियल एनालिसिस पाने के लिए जो है चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक thank you, all the best.